हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Micro Economics का एक ऐसा टॉपिक जो कि हमारी फोर्थ यूनिट से रिलेटेड है, जिसमें हम लोग की आती है फैक्टर प्राइसिंग। तो फैक्टर प्राइसिंग में आज हम लोग पढ़ेंगे रेंट, रेंट क्या होता है। सेकंड चीज पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ रेंट। इससे आपके लास्ट ईयर क्वेश्चन आए हुए थे, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज से शुरू करेंगे और धीरे-धीरे हम लोग पूरी फोर्थ यूनिट यहाँ से कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले मैं डिफाइन करना चाहता हूँ फैक्टर प्राइसिंग क्या होती है, फैक्टर प्राइसिंग होती क्या है। तो आपको सबको पता होगा कि आपको पता होता है जब आप प्रोडक्शन करते हैं किसी भी यूनिट का, यानी किसी प्रोडक्ट का प्रोडक्शन करते हैं, तो उसमें कई सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि कैपिटल होती है, जैसे कि लेबर होता है, लैंड होती है। तो इनको जो भी अमाउंट पे किया जाता है, जो भी अमाउंट पे किया जाता है वो इनकी क्या कहलाती है, वो इनकी अर्निंग कहलाती है। और ये price to utilise that particular factor, यानी कि वो प्राइस जो एक फैक्टर को अपने प्रोडक्शन में इंगेज करने के लिए हम लोग देते हैं उसे कहते हैं फैक्टर प्राइसिंग। आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे तो हम लोग डिस्कस करेंगे अगर हम लोग लैंड का यूटिलाइजेशन करते हैं, किसी भी लैंड का यूटिलाइजेशन करते हैं तो उसमें हम लोग क्या देते हैं, रेंट। तो रेंट के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे और पूरी चर्चा करेंगे टाइप्स ऑफ रेंट के बारे में। तो सबसे पहले डिफाइन करता हूं कि रेंट क्या होता है। According to the Carver, rent is the price paid for the use of land. यानी कि क्या होता है, वो प्राइस जो कि हम लोग कोई भी लैंड है, मान लीजिए ये लैंड है, अगर आपको इसका यूटिलाइजेशन करना है तो इसको यूटिलाइज करने के लिए जो भी आप प्राइस पे करोगे उसे क्या कहते हैं, रेंट कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कि मान लीजिए किसी की शॉप है और आपको क्या होता है, चाय का बिजनेस खोलना है, किसी की ये शॉप है, तो ये जो लैंडलॉर्ड है, यहाँ का जो लैंडलॉर्ड है, इससे आपने क्या करा, रेंट पे ली इसकी ये दुकान, तो उसके लिए आपने क्या दिया, एक प्राइस पेमेंट करना पड़ा, जो दुकान का किराया था उसे क्या कहेंगे, रेंट कहेंगे। तो कभी भी किसी भी लैंड को यूटिलाइज करने के लिए जो भी प्राइस हम लोग देते हैं उसे कहते हैं रेंट। सेकेंड डेफिनेशन में बताया गया है rent is the is that portion of the produce, यानी कि प्रोडक्शन का वो portion of the earth which is paid to the landlord, यानी क्या होता है, प्रोडक्शन का वह भाग जो हम लोग लैंडलॉर्ड को देते हैं for the use of original and indestructible power of the soil. तो यहां पे देखिएगा कुछ वर्ड आए, यहां पे डेविड रिकार्डो ने क्या कहा है कि बेसिकली रेंट वो चीज होती है जो हम लोग लैंडलॉर्ड को सॉइल के, सॉइल की इनडिस्ट्रक्टिबल जो पावर होती है वो क्या होती है, कभी समाप्त होने वाली, यानी कि सॉइल क्या होती है, कभी भी समाप्त नहीं हो सकती। तो ना समाप्त होने वाली जो पावर होती है उसको यूज करने के लिए जो भी हम लोग अमाउंट पे करते हैं लैंडलॉर्ड को पोर्शन ऑफ प्रोडक्शन का, उसे क्या कहते हैं, रेंट कहते हैं। I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा।
फिर थर्ड डेफिनेशन में देखेंगे तो थर्ड डेफिनेशन में क्या कहा गया है, rent is that portion of the landlord income which is attributable to his ownership of land. यानी क्या होता है, लैंड वो पार्ट होता है जो कि एक लैंडलॉर्ड को मिलता है, उसके एट्रीब्यूटेबल यानी कि ओनरशिप, यानी कि जो उसने लैंड की ओनरशिप ले रखी है उसके लिए जो उसे पार्ट मिलता है लैंड का, उसे क्या कहते हैं, रेंट कहते हैं। I hope you are, you all are understanding this topic. Next बात करेंगे अब इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन क्या बनते हैं आपके, टाइप्स ऑफ रेंट। तो एक एक करके हम लोग डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ रेंट क्या होता है। तो सबसे पहला जो रेंट होता है वो क्या होता है, इकोनॉमिक रेंट क्या होता है। अब देखिएगा इकोनॉमिक रेंट होता क्या है, बेसिकली पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं। Economic rent may, uh, may be defined as a payment made to a factor of production, made to a factor of production in excess, in excess of the minimum amount necessary, minimum amount necessary to keep the factor in its present occupation. तो देखिएगा इकोनॉमिक रेंट मैं बहुत छोटे तरीके से समझाता हूं कि मान लीजिए एक लैंडलॉर्ड है, तो जो एक लैंडलॉर्ड होता है तो वो जब मान लीजिए उसकी एक शॉप है, एक शॉप है ये, क्लियर है, तो वो इस शॉप को किराए पे देने के लिए एक मिनिमम रिटर्न सोच के बैठता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपकी एक शॉप है तो आप सोचोगे इस दुकान का किराया मिनिमम मैं लूंगा तो कितना लूंगा, सिक्स के, यानी कि छह हजार रुपए, ठीक है। बट अगर आपको किसी ने ऑफर कर दिया एट के, यानी कहता है किसी ने ऑफर कर दिया एट के, तो जो इन दोनों का डिफरेंस होगा टू के, वो क्या होता है, इकोनॉमिक रेंट। फिर से समझिएगा, economic rent may be defined as payment made to a factor of production in excess of the minimum amount necessary to keep the factor in its present occupation. यानी कि इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है वही क्या होता है, इकोनॉमिक रेंट होता है। यानी कि एक्चुअल मिनिमम अमाउंट कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो आप और आपको एक्चुअल मिल के आ रहा है, तो वो क्या होता है, according to the demand and supply पे डिपेंड करता है कि ये कम और ज्यादा होता रहता है। तो I hope आपको समझ में आया होगा इकोनॉमिक रेंट। सेकंड क्या होता है, ग्रॉस रेंट। तो ग्रॉस रेंट में हम लोग तीन चीजों को इंक्लूड करते हैं क्योंकि ये कुछ वाइड एरिया है। फॉर एग्जाम्पल कि it is the rent which is paid for the service of land and capital invested on it, यानी कि ये होता है दोनों चीजों के लिए दिया जाता है। It is paid for the service of the land और कैपिटल जितनी भी लगाई गई है दोनों के लिए। It includes the following, payment for the use of land, यानी कि एक तो आपको बता दिया पेमेंट, अगर आप किसी भी लैंड को यूटिलाइज करोगे तो उसको एक पेमेंट करना पड़ेगा, पहली चीज ये होगी। सेकंड चीज, उसने जितना भी कैपिटल इन्वेस्ट किया होगा उसका जो इंटरेस्ट वो भी इसमें क्या होता है, इंक्लूड होता है। अगर आप किसी भी जगह पर अगर लोन लेते हो, कैपिटल लगाते हो बिजनेस में, तो बिजनेस पे आपको उस कैपिटल का क्या देता है, बिजनेस इंटरेस्ट देता है। तो यहां पर भी जितनी भी लैंड में जितनी भी कैपिटल लगी है तो उस पर जितना भी इंटरेस्ट जनरेट होगा वो भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है।
इसके अलावा जो भी एक लैंडलॉर्ड देखरेख करता है लैंड की, उसको भी उसकी सर्विस का जो वेजेस होता है वो भी इसको, इसमें क्या इंक्लूड करा जाता है। तो इनमें तीन चीजों का क्या होता है, तीन चीजों को क्या करता है, शामिल किया जाता है। I hope you all are understanding. तो दो हम लोगों ने पढ़ लिए, इकोनॉमिक रेंट और ग्रॉस रेंट। अब बात करते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल रेंट की। तो कॉन्ट्रैक्चुअल रेंट क्या होता है, देखिएगा आप कभी कभार क्या होता है कि एक लैंडलॉर्ड और एक मान लीजिए आप ए पर्सन है कोई भी, है ना, तो उसे क्या चाहिए, एक जो लैंड चाहिए, लैंड चाहिए वो काफी समय के लिए चाहिए। तो वो क्या करता है, छोटे-छोटी अवधि के लिए नहीं लेता, एक बहुत लंबी अवधि के लिए क्या लेता है, लैंड को ले लेता है। किससे, लैंडलॉर्ड से, और कहता है इस पे हम पूरी तरीके से इस पे हम अपना प्रोडक्शन करेंगे और आप बताइए कितना पेमेंट लेंगे। तो जैसे कि इसका छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, लीज। अगर आपने लीज एक वर्ड सुना होगा तो लीज क्या होती है, कभी कभार क्या होती है, दस साल के लिए ली जाती है, कभी पाँच साल के लिए दी जाती है। तो इसमें क्या होता है कि एक जो क्या होता है, एक जो पर्टिकुलर, अ, जो लैंड ओनर होता है वो क्या कर देता है, अपनी ज़मीन को काफ़ी, अ, सालों के लिए एक कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू क्या कर देता है, रेंट पे दे देता है। तो यहाँ पे क्या होता है, it is the payment made to the landlord by tenant, payment to the landlord by the tenant on the basis of some contract. कोई भी कॉन्ट्रैक्ट होता है तो लीज का कॉन्ट्रैक्ट होता है, आपको पता होगा। सेकंड रॉयल्टी भी इसी में आ जाएगा और ये लंबी अवधि के लिए किया जाता है, इसकी ये विशेषता होती है कॉन्ट्रैक्चुअल रेंट। तो यहाँ पे क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया जाता है कि इस समय के लिए इस प्रोपोर्शन में हम लोग आपको रेंट प्रोवाइड करते रहेंगे। सेकंड चीज क्या होती है, it may be, इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, it may be more or less than the economic rent. जो इकोनॉमिक रेंट से क्या होता है, कम या ज्यादा दोनों हो सकता है, तो ये चीज भी याद रखेंगे। अब बात करते हैं फोर्थ रेंट की। तो वो फोर्थ रेंट क्या होता है, स्कार्सिटी रेंट। अब स्कार्सिटी रेंट क्या होता है देखिएगा, स्कार्सिटी मतलब होती है किसी भी चीज की कमी होना। तो देखिएगा जब भी किसी चीज की कमी होती है तो उसका प्राइस क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। मान लीजिए इसका एग्जाम्पल लीजिए कि अगर आप, अ, एक छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए कपूरथला, तो कपूरथला एक बहुत रश एरिया है। तो यहाँ पे अगर आपको क्या चाहिए, दुकान चाहिए, तो यहाँ पर दुकान की बहुत कमी है, तो यहाँ पर आपको जो प्राइस पे करना पड़ेगा वो क्या करना पड़ेगा, हाई प्राइस पे करना पड़ेगा। बट अगर वही दुकान अब अगर आप आउटर एरिया में रहते हैं, जैसे कि कुर्सी रोड पे लेते हैं या फिर कहीं आउटर एरिया में रहते हैं, तो उसका उतनी दुकान का जो रेंट होता है वो लो होता है। क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, स्कार्सिटी, कपूरथला में क्या है, स्कार्सिटी है, यानी क्या होता है जो लैंड की है, जो, जो लेने वाले बहुत ज्यादा लोग हैं और जो लैंड है वो कम अवेलेबल है। तो स्कार्सिटी के कारण क्या होती है, यहाँ पर जो प्राइस होते हैं वो ज्यादा पे करने पड़ते हैं और जहाँ स्कार्सिटी कम होती है वहां पे प्राइस कम देने पड़ते हैं।
तो कहते हैं it applies to all the factor of production whose supplies is less elastic, scarcity rent arise due to the scarcity of the production factor of production. यानी कि कहता है किसी भी, किसी भी चीज पे, यानी कि अगर मशीन, टूल, लैंड कुछ भी ले रहे हैं, अगर आप कुछ भी ले रहे हैं तो अगर किसी भी चीज की कमी होगी, है ना, तो उस पर आपको ज्यादा प्राइस पे करना पड़ेगा। I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा। अब फिफ्थ जो रेंट है वो क्या है आपका, it refers to the rent arise due to difference in the fertility of rent land. तो देखिएगा अब यहाँ पे क्या होता है, लैंड की फर्टिलिटी की, अ, डिफाइन करती है, लैंड की जो फर्टिलिटी है वो डिफाइन करती है कि आपको रेंट ज्यादा देना पड़ेगा कि कम देना पड़ेगा। देखिएगा किसी भी एक लैंड की जो प्रोडक्शन पावर होती है वो उसकी सॉइल पे डिपेंड करती है। अब देखिएगा किसी लैंड की अगर सॉइल अच्छी है तो फर्टिलिटी रेट ज्यादा होगा, फर्टिलिटी रेट अगर ज्यादा होगा तो क्या प्रोडक्शन भी क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। तो ये जो आपको ये जो लैंड मिलेगी वो क्या मिलेगी, हाई रेट पे मिलेगी। बट अगर किसी लैंड की जो फर्टिलिटी रेट है, जो सॉइल की फर्टिलिटी रेट है वो क्या है, कम है, तो उसका प्रोडक्शन भी क्या हो जाएगा, कम, तो उसकी डिमांड भी क्या होगी, कम, तो रेंट भी कितना देना पड़ेगा, कम। तो ये होता है आपका डिफरेंशियल और सिचुएशन रेंट। तो समय समय के अनुसार जो पर्टिकुलर लैंड होती है उनकी फर्टिलिटी रेट कम और ज़्यादा होती रहती है। जब कम रहती है तो रेंट पे कम करना पड़ता है, जब ज़्यादा होती है तो ज़्यादा पे करना पड़ता हो। अब लास्ट जब से इंपॉर्टेंट ये आ भी चुका है लास्ट ईयर, क्वासी रेंट क्या होता है, देखिएगा quasi rent according to the, ये किसने दिया, मार्शल ने डिवाइस किया था। Quasi rent is the surplus earned by man made factor. समझिएगा मैन मेड फैक्टर पे बात करते हैं, यहाँ पर लैंड की बात नहीं होगी। Man made factor of production who supplies is inelastic और फिक्स्ड, जो सप्लाई उसकी क्या हो, फिक्स्ड हो और इनइलास्टिक हो in the short run, but elastic in the long run. Short run में क्या हो, इनइलास्टिक, और लॉन्ग रन में क्या हो, क्या इलास्टिक हो। और क्लियरली इसको समझेंगे। क्वासी रेंट पहले तो याद रखेंगे कभी भी लैंड पे एप्लीकेबल नहीं होता। ये क्वेश्चन भी अगर आ जाएगा तो आपको याद रखना है, लैंड पे कभी भी एप्लीकेबल नहीं होता। ये किस पे होता है, मशीन पर होता है, टूल्स पे होता है, ठीक है, मशीन पे एप्लीकेबल होता है, टूल्स पे एप्लीकेबल होता है, ठीक है ना। क्योंकि अभी हम लोगों ने बात करी मैन मेड इक्विपमेंट, तो देखिएगा define quasi rent as a surplus earning generated by the factor of production except land. The earning from the, यानी कि लैंड पे नहीं लगता, the earning from the machine and instrument are termed as quasi rent. यानी कि जो क्वासी रेंट क्या होता है, जो भी आपका क्या होता है मशीन टूल्स पे जो भी एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पे जो आपकी एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ अर्निंग होती है उसे क्या कहते हैं, क्वासी रेंट होता है। शॉर्ट रन में इसकी जो डिमांड रहती है वो इनइलास्टिक रहती है और लॉन्ग रन में ये इलास्टिक रहती है।
तो I hope आपको सारे रेंट समझ में आए होंगे। ये क्वेश्चन कैसे आता है? क्वेश्चन आएगा, एक लाइन बोली जाएगी, आपसे पूछा जाएगा ये कॉसी रेंट है, इकोनॉमिक रेंट है, आपका कॉन्ट्रेक्चुअल रेंट है, तो आपको लाइन को पढ़ना है, समझना है और then answer देना है। आगे की वीडियो हम लोग फर्दर डिस्कस करेंगे, तब तक के लिए thank you so much.